हेलो बच्चों, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे। देखिए, जो हमारी ग्यारहवीं क्लास का अर्थशास्त्र का जो हमारा पहला टॉपिक चल रहा था बच्चों, तो उसी की हमारी जो अभी हमने अपने पीछे क्लासें पढ़ी हैं जो हमारी रही हैं और दिन, आज वही टॉपिक हम लोग आगे अपना कंटिन्यू करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने वो सब चीज़ें जो मैंने आपको पढ़ाई हैं कक्षा में, आपने घर जाके बहुत अच्छे से पढ़ी होंगी और आपको अच्छा सा कुछ आप समझ भी आया होगा। कुछ ऐसी चीज़ें हैं शायद जिन्हें मैं आपको अच्छे से ना समझा पाया हूँ, फिर भी मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं आपको चीज़ों को बहुत अच्छे से समझाऊँ। और अगर कोई ऐसा बच्चा है फिर भी जिसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कृपया वो अपने एक बार जो आ, हमारा चैप्टर है उसको रिवीजन के आपके तौर पर उसको देखे, ताकि उसकी जो भी कोई ऐसी आपकी चीज़ें हैं, आपकी त्रुटि हो रही है जिससे वो कुछ आपकी चीज़ें आपका नहीं समझ पा रहा है, वो उसकी समझ में आ जाए बच्चों। क्लियर हो गया? और जो हम हमारा जो हमारा अपना टॉपिक चल रहा था, उस टॉपिक में हमने जो बहुत सारे क्षेत्र आपके देख लिए थे, उन क्षेत्र में वो आपका देखने के बाद हमने हर क्षेत्र का बहुत ही अच्छे से उनका महत्वपूर्ण जो आपकी चीज़ें थी उनका सबका बहुत बढ़िया से हमने आपका उनकी जो उनकी मूलभूत विशेषता थी उनको देखा था बच्चों। क्लियर हो गया? और साथ में मैंने ये भी बताया था कि जो हम लोग अपनी अर्थव्यवस्था की जो मूलभूत आपकी विशेषता पढ़ रहे थे और उस विशेषता में ऐसे क्या कारण थे जिससे हमारी अर्थव्यवस्था आपकी पिछड़ गई, उन कारकों पे हम लोग आपका ध्यान दे रहे थे और दिन पर दिन हम एक एक कारक जो है अपना करके उसको हम समाप्त कर रहे थे बच्चों। क्लियर हो गया? जो भी हमारे अपने कारक थे हम उनको आपका देख रहे थे। तो मैं आपको एक बार फिर छोटा सा संक्षेप में आपको एक बार आपका रिवीजन कराना चाहता हूं ताकि आपका ध्यान दीजिए आप लोग बोर्ड की तरफ। देखिए बच्चों, हम लोग जो हमारा टॉपिक हम लोग जो आपका चल रहा था उसमें मैं आपको निम्न स्तरीय जो आर्थिक विकास है वो आपको पूरा अच्छे से बता चुका हूँ। साथ में कृषि क्षेत्र जो है उसके बारे में मैंने आपको बताया कि जो हमारा कृषि क्षेत्र है कैसे पिछड़ा, ऐसी कौन सी नीतियाँ बनी थी जिनके कारण हमारा पूरा जो एग्रीकल्चर क्षेत्र था वो आपका पिछड़ गया। साथ में हमने क्या देख रहे थे, जो औद्योगिक क्षेत्र है, हम इसे ये फिलहाल अभी हमारा कंटिन्यू है, हम ये भी देख रहे थे जो हमारा औद्योगिक क्षेत्र है किस प्रकार पिछड़ा था या फिर कौन सी ऐसी चीज़ें थी जो 19वीं और 20वीं सदी में आकर आपके डेवलप होना हल्के हल्के शुरू हो गया था, लेकिन कहीं ना कहीं जो एक विकास दर होनी चाहिए बच्चों, वो विकास दर आपकी नहीं थी, हम लोग ये देख रहे थे। और जो इसके आगे हम अपना नेक्स्ट टॉपिक आपने देखेंगे तो वो देखेंगे विदेशी व्यापार देखेंगे कि हमारा जो अर्थव्यवस्था थी उस समय उसका विदेशी व्यापार क्या था उसको देखेंगे। साथ में जो जननांक परिस्थिति यानी कि जो हमारी जनगणना है उस समय की जो जनसंख्या स्थिति थी वो क्या थी उसके बारे में हम लोग ध्यान देंगे। तो जो हमारा आज का जो आपका मुख्य बिंदु रहेगा वो रहेगा औद्योगिक क्षेत्र और आपका विदेश व्यापार। तो जितना हमारा औद्योगिक क्षेत्र हम लोग आपका पढ़ चुके थे उसको एक बार मैं आपको दोबारा बताऊंगा ताकि आपका रिवीजन हो जाए छोटा सा, और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि जो इससे आगे कंटिन्यू जो कुछ आपकी चीजें चली वो किस प्रकार थी बच्चों। चलिए ध्यान दीजिए डिजिटल बोर्ड की तरफ बच्चों, एक बार आप देखिए।
देखिए, मैं आपको बता चुका हूं कि जो हमारा औद्योगिक क्षेत्र था ये किस प्रकार आपका पिछड़ गया, क्या ऐसी वो आपकी नीतियां रही थी विदेशियों द्वारा, जो आपके इंग्लैंड के जो आपके लोग थे, जो हमारे ब्रिटिशर थे, उन्होंने जो आपकी नीतियां बनाई थी, उनमें हमने साथ में ये भी देखा। और हमने देखा कि जो किस प्रकार से हमारे यहाँ बेरोजगारी फैल गई थी और किस प्रकार भारत केवल एक आयात रूप में ही आपके बनकर रह गया था और कुछ अच्छा सामान उत्पादन आपका नहीं कर पा रहा था। मैंने आपको बताया था कैसा बना बच्चों, एक आपके कच्चे माल का निर्यातक ही आपका देश हमारा बनकर रह गया। इसके पीछे सब क्या नीतियां थी बच्चों, जो आपके ब्रिटिशर लोग थे वो ऐसी नीतियां बना रहे थे जिससे क्या हो, ब्रिटेन का ही आपका क्या हो, विकास हो, भारत का विकास ना हो। और साथ में हमने ये भी देखा कि कुछ ऐसी समय आया जब 19वीं सदी में कुछ आपके विकास होने शुरू हो गए, जिसमें हमने देखा आपका सूती वस्त्र जो उद्योग है वो आपका लगा, साथ में जो आपका पटसन उद्योग है वो भी लगा। और हमने सूती उद्योग को देखा वो कहाँ लगा आपका, महाराष्ट्र और गुजरात, इन क्षेत्रों में आपका लगा। और साथ में हमने देखा जो हमारा पटसन उद्योग था बच्चों वो कहाँ लगा, वो आपका बंगाल प्रांत में। यानी कि जो उस समय की जो हमारी चीज़ें थी, चाहे हमारी मील लग रही थी, चाहे हमारी आपका कपड़ा मील हो, सूती मील हो, किसी प्रकार की जो ऐसी वस्त्र थी जो आपके 19 और 20वीं जो आपकी सदी में जो आपका लग रही थी मिलें या फिर जो भी हमारे उद्योग लग रहे थे, वो कहीं ना कहीं अभी वो इतनी मात्रा में सक्षम नहीं थे कि बहुत ज़्यादा क्या कर सकें, वस्तुओं का उत्पादन कर सकें, या फिर वो ऐसी चीज़ों का उत्पादन करें जो आपकी इंग्लैंड से बन के आ रही हो और जो आपके बाजार में उनको टक्कर दे सकें, ऐसी चीज़ें नहीं थी। फिर भी 20वीं सदी के आसपास आप ध्यान देंगे तो मैंने आपको बताया था कि आपका टिस्को की स्थापना हो चुकी थी 1907 ईस्वी में, जो भारत की शायद पहली हैवी इंडस्ट्री थी जो आपकी लोहे उद्योग पर आपका काम कर रही थी। क्लियर हो गया बच्चों? यानी कि आप ऐसा देखेंगे जो हमारा अर्थव्यवस्था में औद्योगिक रूप से जो आपका विकास है वो कहीं ना कहीं हल्की आपकी मात्रा में शुरू हो गया था, जबकि वो एक व्यापक विकास आपका नहीं था बच्चों। और साथ में हमने ये भी देखा कि जब दूसरा विश्व युद्ध होता है, उस विश्व युद्ध के बाद कुछ अन्य कारखाने भी भारत में लगने शुरू हो गए, जैसे आपका चीनी का जो उद्योग होता है, चीनी कारखाना और सीमेंट इत्यादि, ये सब चीज़ें आपकी लगनी शुरू हो गई थी। तो कल हम यहाँ तक आपका देख चुके थे, अब इससे आगे ध्यान दीजिए। देखिए बच्चों, ये मैं आपको यहाँ तक आपको बता चुका था कि सीमेंट और कागज आदि के जो उद्योग थे ये आपके स्थापित हो चुके थे। अब हमें देखना है इससे आगे। क्लियर हो गया बच्चों? चलिए ध्यान दीजिए, सभी लोग अपनी कॉपी पेंसिल लेकर बैठ जाएं और जहां भी मैं अंडरलाइन करूं उसको प्लीज अंडरलाइन करते चलिए, ताकि वो आपको ध्यान रहे कि ये जो पढ़ रहे हैं ये सबसे ज्यादा आपका महत्वपूर्ण सारांश है और आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट होगा। ध्यान दीजिए, यहां शुरू करते। किंतु भारत में भावी औद्योगिकरण को प्रोत्साहित करने हेतु पूंजीगत उद्योगों का प्राय अभाव ही बना रहा। यानी कि आप देखेंगे जो भी हमारे भावी उद्योग थे, यानी कि जो हमारे औद्योगिकरण होना था बच्चों, उसको प्रोत्साहन के लिए जो हमें पूंजीगत उद्योग चाहिए थे, यानी कि पूंजीगत उद्योग के बारे में बच्चों ऐसे उद्योग जिनका हम उपभोग काम करने वाली वस्तु के रूप में प्रयोग करते हैं। आगे देखते हैं, पूंजीगत उद्योग वे उद्योग होते हैं जो तत्कालीन उपभोग में काम आने वाली वस्तुओं के उत्पादन के लिए मशीनों और काल पुर्जों का निर्माण करते हैं। यानी कि आप अगर बच्चों ये देखेंगे कि अगर जो आपके पूंजीगत उद्योग क्या होते हैं तो आपको समझ आएगा कि भाई पूंजीगत उद्योग ऐसे उद्योग होते हैं जो हमारी तत्काल, जो हमारी तत्कालीन जो उपभोग की अवस्था की जो वस्तु होती हैं उनका जो आपका निर्माण करते हैं, या फिर जो मशीन के कल पुर्जे बनाते हैं, जो ऐसी आपकी चीज़ें होते हैं और जो ऐसे उद्योग होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं बच्चों, आपके हमारे पूंजीगत उद्योग होते हैं। <clears throat> ध्यान दीजिए आप लोग, यंत्र तंत्र कुछ कारखानों की स्थापना से देश की पारंपरिक शिल्प कला आधारित निर्माणशालाओं के पतन की भरपाई नहीं हो पा रही थी। यानी कि आप ही देखिएगा, जिस समय जो पहले हमारा जो आपका देश था बच्चों, वो किस तरह आपके शिल्प कला के रूप में वो आपका विकसित था, लेकिन कहीं ना कहीं भले ही ऐसे आपके उद्योग लग रहे हों, चाहे आपके कुछ जो हमारे पूंजीगत जो आधारित जो उद्योग हैं, जो हमारे उद्योग लगे थे, वो भी वो चीज़ आपकी पूरी नहीं कर पा रहे थे जो हमारे शिल्प कला के। यानी कि आप देखेंगे जब अंग्रेज नहीं आए थे उस समय जो भारत की अपने आप में एक आर्ट्स थी, जो आपकी शिल्प कला थी, या जो चीज़ें हम लोग आपकी बना रहे थे, वो आज दोबारा उस रूप में क्या हुआ, सामने खड़ी नहीं हो पाई। कहीं ना कहीं वो आपका टूट गई। उसकी सारे पीछे एक ही कारण था, वो थी हमारी विदेश नीतियाँ, जो हमारे ब्रिटिशर आए उनके द्वारा लागू की गई नीतियाँ, जिससे क्या हुआ, जो हमारी शिल्प कला थी वो पूरी अच्छी तरह से नष्ट हो गई और वो आगे नहीं बढ़ पाई। आगे देखते हैं बच्चों, ध्यान दीजिए। देखिए हमने यहाँ तक अपना देख लिया कि जो हमारी शिल्प कला थी, उसका पारंपरिक जो शिल्प कला थी उसका निर्माण का जो आपका पतन हुआ था, लेकिन उसके अच्छे से क्या नहीं हो पाई, आपका भरपाई नहीं हो पाई। यही नहीं, नव औद्योगिक क्षेत्र में समृद्धि की दर भी बहुत कम थी। यानी कि जो आपके नए आपकी इंडस्ट्री लग रही थी उनका भी कोई जो आपकी ग्रोथ रेट थी वो भी कोई इतनी अच्छी नहीं थी बच्चों। कैसी थी आपकी, कम थी, बहुत कम थी। क्योंकि मैंने आपको बताया है कहीं ना कहीं उनके अंदर जो हमारे उत्पाद जो बन रहे थे वो इतने अच्छे नहीं बना पा रहे थे, किसकी तुलना में, जो आपके इंग्लैंड में बनते थे। क्लियर हुआ। और सकल घरेलू उत्पाद में इनका योगदान भी बहुत कम रहा। यानी कि अगर आप देखेंगे जो हमारे देश की जीडीपी में क्या था, इनका जो योगदान है वो कैसा होगा, कम। क्यों कम होगा? क्योंकि बच्चों जब इनका अपना ही जो इनका उद्योग है, जो ये आपकी वस्तु उत्पादन कर रहे हैं वो अच्छी नहीं बिक पाएंगे, तो जो अर्थव्यवस्था में पैसा आना है वो कहाँ से आएगा, वो नहीं आएगा, क्योंकि जो उसका फ्लो है कहीं ना कहीं आपका कम हो जाएगा। और फ्लो कम होने से इसका सीधा प्रभाव किस पे पड़ेगा, जो हमारे देश की सकल घरेलू उत्पाद है, यानी जो हमारी जीडीपी है, उस पर सीधा पड़ेगा बच्चों। क्लियर हो गया। आगे देखिए, इस नए उत्पादन क्षेत्र में एक अन्य महत्वपूर्ण कमी यह थी कि इन इसमें सार्वजनिक क्षेत्र की कार्य क्षेत्र भी बहुत कम रहा। यानी कि आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं ऐसे भी आपको दिखाई देगा जहां जो आपकी पब्लिक सेक्टर यूनिट की उसमें साफ साफ कमी के रूप में हमें दिखाई देगी कि यहाँ क्या नहीं थी, जो आपकी पब्लिक सेक्टर यूनिट होती हैं, सार्वजनिक जो क्षेत्र के निर्माण की होती हैं, उन, उनकी क्या थी बच्चों, बहुत कमी थी। क्लियर हो गया? क्योंकि कहीं ना कहीं जितने भी उद्योग थे वो आपके निजी तौर पर ही लग रहे थे, यानी कि उस समय कोई भी ऐसा उद्योग नहीं था जो आपका सार्वजनिक रूप में हो। क्लियर है बच्चों? आगे देखिए, जो आपके क्षेत्रक प्राय रेलवे, मतलब जो आपके रेलों वाले, विद्युत उत्पादन, संचार, बंदरगाहों और कुछ अन्य विभागीय उपक्रम तक ही सीमित थे। यानी कि जो उस टाइम भी जो आपके विभाग लगे, उन विभाग में भी जो आपकी चीजें थी बहुत कैसी थी आपकी, बहुत आपका सीमित रही। और सीमित में भी कुछ ऐसे डिपार्टमेंट ही जो आपके बने रहे, चाहे आपका रेल हो, चाहे आपका विद्युत उत्पादन हो, या आपका पोर्ट्स वाली जो इंडस्ट्री है, वहां तक ही आपका सीमित रहा। यानी कि जो जिस प्रकार का आपको डेवलपमेंट चाहिए था औद्योगिक क्षेत्र में, वो कहीं ना कहीं बच्चों आपको देखने के लिए नहीं मिला। क्लियर हो गया? तो यही आपका हमारा बताया गया है कि कहीं ना कहीं जो हमारी औद्योगिक आपका नीति रही है, उनका योगदान हमारी देश की अर्थव्यवस्था में नहीं रहा, क्योंकि वो एक अच्छा आपका प्रोड्यूस नहीं कर पा रही थी वो गुड्स जिनकी हमें आपका ज़रूरत थी, और जिससे क्या हो गया बच्चों, ये हमारा जो पूरा क्षेत्र था वो आपका पिछड़ गया। ध्यान दीजिए, जो हमने अब तक ये देखा, हम केवल यही देख रहे थे कि किस प्रकार से हमारी औद्योगिक नीति आपकी पिछड़ रही थी बच्चों, हमारे कहीं ना कहीं। और इन सब का मैंने एक आपको मुख्य कारण बताया, जो आपकी विदेश नीतियाँ थी, जब आपके अंग्रेज आए, जो उनके द्वारा बनाई गई नीतियाँ थी, उसके कारण हमारा जो औद्योगिक था वो आपका पिछड़ रहा था। भले नहीं हमारी उद्योग लगे हों, लेकिन कहीं ना कहीं उनमें वो विकास नहीं देखा गया जिसकी पर्याप्त मात्रा में उम्मीद की गई थी। यानी कि हर उद्योग वो स्थिति में नहीं था जिससे कि देश की समृद्धि, आपके सकल घरेलू उत्पाद में उसको क्या मिल सके, बढ़ावा मिल सके। और यही कारण रहा कि बच्चों जो हमारा औद्योगिक क्षेत्र रहा, अन्य कृषि के समान ये भी क्या हो गया, आपका पिछड़ गया। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखते हैं जो हमारा एक नया क्षेत्र है, हम उस पर ध्यान देंगे। देखिए, ध्यान दीजिए, देखिए अब हम देख रहे हैं आपका विदेशी व्यापार। अब देखिए, अब ये उस समय की बात कर रहा है कि जब आ, जब औपनिवेशिक आपकी सरकार है वो भी बता रहा है और साथ में ये भी दिखा रहा है कि जब हमारा प्राचीन समय था उस टाइम में कैसा हमारा विदेशी व्यापार था, ये सब आपका दिखाएगा। ध्यान दीजिए बच्चों, प्राचीन समय से ही भारत एक महत्वपूर्ण व्यापारिक देश रहा है। देखिए, अगर आप पहले, अगर आपने पढ़ा हो छठी सातवीं में, अगर आप लोग पढ़ेंगे, जो आप आपने देखो जो क्लासें आप पास करके आए हैं, उनमें कहीं ना कहीं आपको भारत का जो आपका व्यापार है, उस भारत व्यापार की आपको अहमियत को समझाया गया है कि आखिर में जो हमारा व्यापार हो रहा था वो प्राचीन काल से हमारा व्यापार था बच्चों, चाहे हमारी सिंधु घाटी सभ्यता हो, आर्यन समाज हो, या जो भी आपके मौर्य समाज रहे, या जो भी अन्य चीज़ें जो यहाँ वंश आपके बने, कहीं ना कहीं उन्होंने भारतीय समृद्धि के लिए विदेश से व्यापार उनका आपका क्या रहा, चालू रहा। और उस समय भी विदेश व्यापार में भारत का बहुत अच्छी क्या थी, स्थिति थी। लेकिन वर्तमान समय में क्या हुआ कि जब विदेश आ गए, ये आपके ब्रिटिश लोग आ गए, तो इनके द्वारा जो आपकी नीतियाँ बनाई गई थी, उन नीतियों से जो हमारा विदेशी व्यापार था वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ। और देखिए बच्चों, जो उनकी नीतियाँ बनाने का क्या कारण था, उनका मेन उद्देश्य यही था जो हम अब तक दो दो टॉपिकों में अपना पढ़ते आए हैं। सबसे बड़ा कारण क्या था कि जितनी भी जो आपकी नीतियाँ बन रही थी वो नीतियाँ कहीं ना कहीं अपने देश को हित में रख के बनाई जा रही थी, ना कि भारत को। उसी प्रकार जो हमारी विदेशी नीति थी, जो आपकी विदेशी व्यापार की नीति थी, वो किस प्रकार थी, वो भी जाहिर सी बात है बच्चों उसी प्रकार की रही होगी, जिससे क्या हो, मूलभूत जो उनका देश है ब्रिटेन, इंग्लैंड, उसका ही क्या हो, आपका विकास हो, ना कि भारत का। और किस प्रकार ऐसा हुआ कि जब ये आए और उन्होंने जब अपनी विदेश व्यापार की नीति को लागू किया और किस प्रकार से जो यहाँ के भारतीय व्यापार हैं या फिर जो भारत से होने वाला व्यापार जो आपका विदेश जाता था वो किस प्रकार से नष्ट किया, इसको हम लोग पढ़ेंगे बच्चों। इसको देखें, ध्यान दीजिए आप लोग सभी बोर्ड की तरफ देखिए। देखिए हम देख रहे थे कि जो भारत है वो आपका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा किसके लिए, पहले से ही किसके लिए मामले में, विदेशी व्यापार के रूप में। किंतु औपनिवेशिक आपकी सरकार के द्वारा अपनाई गई वस्तु उत्पादन, व्यापार और सीमा शुल्क के प्रतिबंधकारियों नीतियों का भारत के विदेशी व्यापार की संरचना पर मूल स्वरूप और आकार पर बहुत प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। देखिए बच्चों ध्यान दीजिए, जब क्या हुआ, जितने भी जब आपकी औपनिवेशिक काल की आपकी सरकारें आईं और इन सरकारों के आने के बावजूद क्या हुआ, ये चीज़ें जब आने शुरू हो गई तो भारत में कहीं ना कहीं जो आपका विदेशी व्यापार था वो आपका प्रभावित हुआ। और उसका प्रभावित होने का क्या कारण है बच्चों, जो उनके द्वारा जो आपकी गुड्स बनाए जा रहे थे, जो आपकी वस्तु बनाई जा रही थी, और साथ में ये नियम भी था कि जो आपका विदेशी व्यापार था उस विदेशी व्यापार में अगर कोई भारत का कोई अगर आपको व्यापार करना है भारत की कोई वस्तु का, तो दूसरे एक देश से दूसरे देश भेजने के लिए, यानी कि भारत से बाहर भेजने के लिए उस पर सीमा शुल्क इतनी अधिक मात्रा में लगा दिया जाता था कि बच्चों वो जो आपकी वस्तु थी बहुत महँगी हो जाती थी। और महँगी हो जाने पर जब वो बाहर जाती थी तो विश्व बाजार में वो अपनी जगह नहीं बना पाती थी, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे जो इंग्लैंड है उसके द्वारा आपकी बनाई गई जो आपकी चीज़ें थी बहुत क्या थी, सस्ती थी, लेकिन जो भारत की चीज़ें आपकी विदेश व्यापार में पहुँचती थी उन पर शुल्क लगने के माध्यम से, सीमा शुल्क लगने के माध्यम से वो महँगी हो जाती थी। और उस महँगी हो जाने के कारण जो भारत की कुछ जो आपकी वस्तुएँ बन रही थी वो कहीं ना कहीं आपकी विश्व बाजार में अपना आप को खड़ा नहीं कर पाई। और क्या हो गया, उस पर भी बहुत बड़ा ज़्यादा क्या पड़ा, आपका प्रभाव पड़ा। और जो हमारे विदेशी व्यापार था वो भी क्या हो गया, नष्ट होना शुरू हो गया। और इसी में आपको बहुत सारे एग्जाम्पल आपको देखने के लिए मिलेंगे। आगे देखते हैं, आपका परिणाम स्वरूप भारत कच्चे उत्पादक जैसे रेशम, कपास, ऊन, चीनी, नील और पटसन आदि का निर्यातक होकर रह गया। यानी कि सिंपल देखिए, ब्रिटिश टाइम में बच्चों क्या हुआ, केवल कुछ ऐसी ही आपकी चीज़ें थी जिन चीज़ों के ऊपर क्या हो गया, भारत आपका निर्भर होकर रह गया। यानी कि चाहे आपका कपास हो, चाहे आपका चीनी हो, चाहे आपका नील हो, या फिर जो अन्य चीज़ें हैं आपका उन्हीं का निर्यातक बन गया। यानी कि आप सिंपल समझिए, जो हमारा विदेशी व्यापार अलग अलग आपने पढ़ा था, मैंने आपको शुरू में पढ़ा था इंट्रोडक्शन में कि जो हमारी शिल्प कला थी विख्यात थी, जो हमारे मूलभूत आभूषण थे उनकी मांग थी, और जो भी हम अन्य चीज़ों का आपका ट्रेड कर रहे थे, चाहे हमारा आपका सूती वस्त्र हो, आपका रेशमी वस्त्र हो, जो हम इनको बाहर आपका भेज रहे थे, इस समय पर आकर क्या हो गया बच्चों, वो पूरा आपका डंप हो गया, यानी कि बैठना शुरू हो गया। और उसका मुख्य कारण क्या रहा था, जो हमारी नीतियाँ बनाई जा रही थी वो कहीं ना कहीं भारतीय व्यापार को डाउन करने के लिए ही आपका बनाई जा रही थी। और यही कारण था कि भारत में जो भी आपका व्यापार हो रहा था, कहीं ना कहीं जो हमारे आपके ये कह सकते हैं जी, जैसे आपका नील है, सोरा है और आपका कपास इत्यादि चीज़ों का ही क्या हो रहा था, आपका व्यापार हो रहा था। क्योंकि भारत की नीतियाँ को इस तरह से आपका बनाया गया था कि भारत एक आपका निर्यातक ही देश ही बने, ना कि ऐसा कि कुछ अच्छी वस्तु को आपका प्रोड्यूस करके और आपके विश्व बाजार की मार्केट में आपका बेच सके। और ये सब नीति का श्रेय किसे जाता है, जो हमारे ब्रिटिशर हैं उन्हें जाता है। आइए ध्यान दीजिए आगे देखिए, जितना भी हमने पढ़ा कि कैसे बनकर रह गया, जो हमारा पहले आपका रेशम, कपास के आदि के जो आपके कपड़े आपके विश्व व्यापार में जाते थे, या फिर जो भी हम आपकी शिल्प कला बनाते थे, या फिर जो भी हमारे द्वारा उत्पाद बनते थे, पहले उनकी विश्व बाजार में मांग थी। लेकिन वर्तमान समय में क्या हुआ, जब आपके अंग्रेज आ गए, बस एक आपको कच्चे माल का निर्यातक के रूप में ही भारत की विश्व बाजार में पहचान होने लगी। आगे ध्यान दीजिए सभी लोग, देखिए, साथ ही सूती वस्त्र, रेशमी ऊन जैसे अंतिम उपभोक्ता वस्तुओं और इंग्लैंड के कारखानों में बनी हल्की मशीनों आदि का आयात भी हो गया। और व्यावहारिक रूप से से इंग्लैंड ने भारत के आयात निर्यात व्यापार पर एकाधिकार आपका जमा लिया। अब देखिए होता क्या है बच्चों, जब भारत के अंदर जो आपकी हल्की मशीनें थी उनका जो आयात कहाँ से होने लगा, आपका इंग्लैंड से होने लगा। और ये जो आपकी हल्की मशीनें थी ये कहाँ आ गई बच्चों, भारत में आना शुरू हो गई। और जब ये भारत में आई तो भारत में आने के बावजूद क्या हुआ, जो यहाँ की आपकी हल्की मशीनें थी एक तो बच्चों ये, और जब ये भारत में आई तो भारत के अंदर जो आपके रेशमी कपड़ा, आपके सूती वस्त्र जो आपका बन रहे थे बहुत जो उन्नत थे, आपका कहीं ना कहीं जिनकी जो हमारा अपने देश के बाजार के अंदर जिनकी मांग थी वो मांग क्या होगी, आपकी प्रभावित होगी। क्योंकि जो हम मशीनरी हम बाहर से लेके आए थे इंग्लैंड से, एक तो बहुत हल्की थी, उन्नत थी, और उसके द्वारा जो भी आपके कपड़े बनाए जा रहे थे वो बहुत अच्छे फाइन क्वालिटी के थे बच्चों। कैसे थे? फाइन क्वालिटी के। और फाइन क्वालिटी की होने की वजह से साथ में उनका दाम भी बहुत कम था, और दाम कम होने से और फाइन क्वालिटी होने से, अच्छे उत्पाद होने से जो विश्व बाजार और हमारा जो भारत बाजार था उस बाजार में उसकी मांग बढ़ गई। और मांग बढ़ने के अनुरूप क्या हुआ बच्चों कि जो ब्रिटिशर के द्वारा जो भी आपकी चीज़ें बनाई गई उनका बहुत ज़्यादा उपभोग होने लगा, और उपभोग होने के कारण ही जो भारतीय आपकी वस्तु थी उनकी मांग कम हो गई, और मांग कम होने से जो हमारे जो भी घरेलू आपके क्षेत्र के उद्योग थे वो आपके क्या हो गए, नष्ट होने शुरू हो गए बच्चों। आगे देखते हैं, ध्यान दीजिए। देखिए ये भी हमने देखा कि किस प्रकार आपका जो व्यवहारिक रूप हमने उस पर देख पाए थे। आगे देखिए, भारत का आधे से अधिक व्यापार तो केवल इंग्लैंड तक ही सीमित रहा, यानी कि जितना भी भारत का जो भी आपका व्यापार हो रहा था वो कहीं ना कहीं कहाँ हो रहा था, आपका जो भी आपका मान लीजिए अगर 100% आपका ट्रेड हो रहा है, उस 100% आपके ट्रेड में आधा व्यापार कहाँ हो रहा था, आपका इंग्लैंड के लिए। यानी कि जितना भी व्यापार आपका विश्व बाजार में होता था उसका 50% इंग्लैंड में हो रहा है। तो आप सोच के देखिए कि अब उसकी क्या स्थिति होगी, ये तो आप अच्छे से बच्चों समझ ही सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए, शेष कुछ व्यापार चीन, श्रीलंका, ईरान में भी होने दिया जाता था। देखिए अब जितना भी कुछ जो आपका कुछ ऐसी परसेंटेज बची है जो आपका चाइना, श्रीलंका, ईरान, ये तो इसलिए हो रहा था कि बच्चों अगर आप देखेंगे जो भी हमारा प्राचीन काल के समय से देखेंगे तो चाइना और श्रीलंका, ईरान, इनसे तो हमारा अच्छा शायद पहले से व्यापार होता रहा है। और कहीं ना कहीं जब आपका ब्रिटिश काल आया तो इन सब जगह क्या हो गया, इनका व्यापार जो आपका निर्यात था उसमें बहुत कम आपकी मात्रा देखी गई, क्योंकि पहले कहाँ तक सीमित था, पहले कोई सीमा ही नहीं थी कि कहाँ कितना व्यापार होना है। लेकिन जैसे ही अंग्रेज आ गए उन्होंने किसको फोकस किया, अपने देश इंग्लैंड को क्या किया, अच्छे से फोकस किया बच्चों। क्लियर हो गया? चलिए आगे ध्यान दीजिए, स्वेज नहर का व्यापार। अब इसे देखते हैं, स्वेज नहर का व्यापार जो है बच्चों, देखिए सबसे पहले आप ये समझिए, मैं आपको स्वेज नहर आपको दिखाना चाहूँगा बच्चों। देखिए ये है आपका आपका यूनाइटेड किंगडम, यानी कि ब्रिटेन, आप इसको मानिए ये ब्रिटेन है और ये है हमारा भारत। ये क्या है पूरा, ये हमारा भारत है। ये ऊपर का चित्र नहीं बनाया गया है बच्चों इसमें, ये देखिए ये भारत है। और ये कौन सा सागर है आपका, अरब सागर बच्चों। तो इसमें ये देखिए, ये जो आपका सागर है ये है आपका लाल सागर और ये है बच्चों आपका भूमध्य सागर। क्लियर हो गया। और यहाँ से खोल दी गई आपकी स्वेज कैनाल।
क्लियर हो गया? यानी कि अब अगर भारत में व्यापार होगा तो पहले जो भारत का व्यापार होता था बच्चों, वो कहीं ना कहीं इस प्रकार से नीचे को घूम के अफ्रीका में और वापस यहाँ आना पड़ता था। क्लियर हो गया? और जैसे ही आपकी स्वेज नहर ओपन हो गई तो स्वेज नहर ओपन होने से इंग्लैंड और भारत के बीच की जो आपकी दूरी थी वो बहुत कम हो गई। यानी कि अगर कोई भी आपका जहाज़ है जिसे कुछ भी आपका व्यापार करना है तो वो सीधे यहाँ से इंग्लैंड से सामान लेगा, स्वेज नहर पार करेगा, उसके बाद आपका भूमध्य सागर और उसके बाद आपका लाल सागर पार करते हुए अरब सागर में और सीधा फिर उसके बाद भारत में जहाँ भी पहुँचना है उसको, चाहे कर्नाटक जाए, चाहे आपका चाहे कि केरल जाए या महाराष्ट्र या गुजरात के तटों पर आपका पहुँच जाते थे। यानी कि व्यापार के लिए बहुत ज़्यादा सुगमता हो गई। किसके कारण? जो आपकी स्वेज नहर खुली थी बच्चों। इस स्वेज नहर के खुलने के कारण क्या हो गया, इंग्लैंड के अंदर आपका व्यापार में बहुत ज़्यादा आपको वो मिला, एक प्रकार का बढ़ावा मिला, ठीक है। और इससे सबसे ज़्यादा किसका विकास हुआ? इंग्लैंड का ही विकास हुआ। तो जो एक आपकी स्वेज नहर है और किस प्रकार से व्यापार हो रहा था और स्वेज नहर खुलने से कौन सा मार्ग बना, मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ आया होगा। क्लियर हो बच्चों? ये जो पूरा आपका ये रास्ता बन गया था स्वेज नहर का, क्लियर हो गया बच्चों? ये देखिए लिखा स्वेज नहर, यहाँ पूरी खुल जाती है, जो बीच का पार्ट है। आइए देखिए, ये जो पूरा पार्ट आपको दिखाया जा रहा है बच्चों, ये आपका एशिया का महाद्वीप है, एशिया महाद्वीप, और ये अफ्रीका और ये आपका यूरोप। क्लियर हो गया? तो मैं इतना मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा कि जब पहले आपके पुर्तगाली आए थे वो व्यापार कैसे करते थे, इस माध्यम से, यानी कि ऐसे आएंगे और इस माध्यम से भारत के अंदर व्यापार करेंगे। लेकिन जैसे ही आपकी स्वेज नहर खुलना शुरू हो गई, वो इस माध्यम से भारत में व्यापार कर रहे थे, यानी कि जो उनका एक बहुत लंबा रास्ता था वो बहुत छोटा हो गया और उन्हें व्यापार में क्या हो गई, सुगमता हो गई बच्चों। क्लियर हो गया? ध्यान दीजिए आगे। तो हम क्या देख रहे थे आपका, ये देखिए स्वेज नहर का व्यापार से हम लोग ध्यान दे, हमारा वो था टॉपिक आगे। मार्ग खुलने पर तो भारत के व्यापार पर अंग्रेजी नियंत्रण और भी सख्त हो गया। अब देखिए क्यों नहीं होगा, क्योंकि जब ये आप इस स्वेज नहर को देखेंगे तो जो एक बहुत लंबा रास्ता था, जिसे मतलब अगर कोई ऐसा सामान है जो आपका इंग्लैंड से भारत आना है, उससे पहले बहुत ज़्यादा समय लगता था, लेकिन स्वेज नहर खुलने की वजह से वो उनका जो समय है आधा हो गया। तो इसलिए क्या होगा, जो भारत का व्यापार है उनका अधिक और ज़्यादा क्या हो गया, आपका वर्चस्व हो गया बच्चों। क्लियर हो गया? ध्यान दीजिए आगे, ये बॉक्स में आपको दिखाया गया था विदेशी शासन के अंतर्गत भारतीय आयात निर्यात की सबसे बड़ी विशेषता निर्यात अधिशेष का एक बड़ा आकार था, आकार रहा, किंतु इस अधिशेष को भारतीय अर्थव्यवस्था को बहुत भारी लगान चुकाना पड़ा। देश के आंतरिक बाजारों में अनाज, कपड़ा, मिट्टी का तेल जैसी अनेक आवश्यक वस्तुएं मुश्किल से उपलब्ध हो पा रही थी। यही नहीं कि निर्यात अधिशेष देश में सोने और चांदी के प्रभाव पर कोई फर, कोई प्रभाव नहीं पड़ता था। वास्तव में इसका प्रयोग तो अंग्रेजों की भारत पर शासन करने वाली गढ़ गई व्यवस्था का खर्च उठाने में हो जाता था। देखिए बच्चों, ध्यान दीजिए, मैंने पूरा टॉपिक इसलिए पढ़ा है ताकि मैं आपको कुछ चीज़ आपको समझा सकूं। देखिए, जो कहीं ना कहीं जो आपका व्यापार हो रहा था बच्चों, देखिए जो आपका व्यापार हो रहा था, इस व्यापार के अंदर जो भी आपके चीज़ें बनी, जो भी आपकी नीति बनी, उन नीतियों ने इस मार्ग खुलने से जो आपका कौन सा मार्ग खुला था, जो आपका स्वेज वाला जो नहर के माध्यम से जो आपका मार्ग खुला, उस मार्ग ने तो ऐसा कार्य कर दिया कि जो ब्रिटिशर लोग थे उनके लिए एक बहुत अच्छा सुगमता हो गया उनके उनका आपका व्यापार करने के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो उनका एक लागत उत्पाद था, जो उनके अधिशेष वाली चीज़ें थी, उनका हर चीज़ पे, चाहे सोना हो, चांदी हो, या फिर जो भी भारत के आपके लोकल गुड्स हों, उन पे कहीं ना कहीं उनका बहुत अच्छा कब्जा हो गया। और कब्जा क्यों ना हो, क्योंकि जो एक उन्हें कोई अगर अपना सामान ले आना था तो उन्हें एक पहला बहुत लंबा रास्ता आपका ट्रैवल करना पड़ता था, लेकिन स्वेज नहर के आपके खुलने से वो उनकी दूरी बहुत कम हो गई। और दूरी कम होने पर उनकी पर्याप्त पहुंच कैसी हो गई बच्चों, बहुत अच्छी हो गई। और पर्याप्त होने की पहुंच होने की वजह से ही भारत के अंदर और जो आपकी व्यापारिक नीति थी उनकी एक अलग दृष्टिकोण को जन्म दिया। और यही दृष्टिकोण आपका जन्म देने की वजह से क्या हुआ, एक जो हमारा औद्योगिक क्षेत्र था वो आपका पिछड़ेपन की ओर आपका बढ़ना शुरू हो गया। क्लियर है बच्चों? तो कहीं ना कहीं ये हमें दिखाई दिया। और जो ये आपकी नीति बनी, ये नीति आपकी इस प्रकार की रही, तो जितना भी जो भी आपका प्रभाव रहा, इससे कहीं ना कहीं भारतीय अर्थ बाजारों में जो आप देखें, चाहे अनाज हो, आपका कपड़ा हो, या फिर जैसी आपकी मिट्टी की की जो आपकी चीज़ें थी, चाहे आपका तेल हो, इन सब आपकी चीज़ों पर सीधा क्या पड़ा बच्चों, आपका इसका सीधा प्रभाव पड़ा। और यही प्रभाव के कारण क्या हुआ, पूरी भारतीय अर्थव्यवस्था आपकी चरमरा गई। क्लियर है बच्चों? मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये थोड़ा समझ आया होगा ज़रूर। हल्का सा आपका कठिन शब्द है, थोड़ा सा आपको कठिन लगा होगा, लेकिन ये आपको एक बार फिर, आज तो हमारा समय आपका समाप्त हो रहा है और मैं कल इसको आगे दोबारा एक बार आपको पुनः समझाने की कोशिश करूँगा। ठीक है बच्चों? और अगर कोई भी ऐसा बच्चा है जिससे ये हमारा टॉपिक आपका छूट गया पढ़ने से, तो आपका DD Uttarakhand आपका यूट्यूब चैनल के माध्यम से वो हमारी इस क्लास को आपका पढ़ सकता है। क्लियर है बच्चों? तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसे एक बार फिर घर जाके आप इसको दोबारा पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों? तो आज के लिए बस इतना ही। चलिए, धन्यवाद।